हेलो दोस्तों, वेल्कम टू आवर चैनल, देखे दोस्तों, आज मैं आपकलेक रहा हूँ जेनरल स्टडीज हैं, यानि समाने अध्यन के मोस्ट इंपोर्टन तीस कुश्चन हैं, जो कि आपके आने वाल एक चाम से रेल बे, आर पी एफ हैं, ससे जी डी, यूपी पुलिस और सभी परतियोगी परिक्षाओं के लिए काफी मैत पूर्ट है, तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पासवाल इबेल आइकन है, उसे भी यन कर दें, क्योंकि मैं डेली ऐसे ए आपको इंचारवन बताना है कि सत्या सोधक समाज के स्थापना जो है, यह किसके द्वारा किया गया था, तो देखें यह किया गया था, जोतिबा फुले के द्वारा किया गया था, तो इसका राइट अंचर है, अप्सन सी हो जाएगा, और यह देख चाम पूछा जाए कि ब्रहम समाज के स्थापना किस ने की थी, तो देखें ब्रहम समाज के स्थापना जो है, यह राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था, तो आपिसे भी याद रखेंगे, नश्ट कुश्चन देखें, कुश्चन मर्दू है, स्वामी विवेका नंद ने राम कृस्न मि तो दeखे आपको इन्च आरम है बतना गुवा का ये सर्वाधिक लोग प्रियात्य वार खुए, तो देखे यह है कर नीवल है तो इसका राई देखिए ये सभी important question है तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से last तक देखिए और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर दिया करें तो चलिए देखते हैं next question है पोलो खेल का प्रचलान भारत के किस राज्य में हुआ था? तो देखिए पोलो खेल का प्रचलान जो है ये भारत के मढ़ीपूर राज्य में हुआ तो इसका right answer है option भी हो जाएगा और यह देख चाहिए हम पूछा जाए कि polo खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं तो देखे पोलो खेल में ये 4 खिलाड़ी होते हैं तो आप इसे भी याद रखेंगे next question देखे question और 5 है monalisa क्या है तो देखे monalisa ये एक painting है तो इसका right answer है option भी हो जाएगा next question देखे question मर 6 है उस्ताद मनसूरी किसके सासनकाल में प्रसीद चित्रकार थे तो देखे उस्ताद मनसूरी जो थे ये जहांगीर के सासनकाल में प्रसीद चित्रकार थे तो इसका right answer है option भी हो जाएगा next question देखे कुशन में साथ है भीम बेट का किस के लिए प्रसीद है तो देखिए आपको इंचारों बताने कि जो भीम बेट का है तो यह किस के लिए प्रसीद है तो देखिए यह प्रसीद है गुफाओ के सेल चितर के लिए ठीक गुफाओ के सेल चितर के लिए प्रसीद है तो इसका रा नेश्ट कुश्चन देखे कुश्चन मराठ है अकबर नामा किस ने लिखा था तो देखे अकबर नामा जो है यह अबूल फजल ने लिखा था तो इसका राइट अंसर है अप्सन सी हो चाएगा और यदि एक चाहां में पुछा जाए कि बाबर नामा किस ने लिखा था तो द होते हैं तो देखें कोखेल में ये नौ कि लड़ी एक टिम में होते हैं तो इसका दियों को चाहेगा में नाइस्ट कुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् प्राचीन भारत का महान ब्याकराण पतंजलिक किसका समकालिन था तो देखे आपको इन चारव में बताना है कि प्राचीन भारत का ये महान ब्याकराण पतंजलिक किसका समकालिन था तो देखे ये समकालिन था पुष्यमित्र सूंग का ठीक पूसे मित्र सुग का समकालिन था तो इसका right answer है option do चाहएगा और यदे एक चोंगा हम पूछाजाए कि सुग बंस के स्थापना किसके द्वारा की गई थी तो देखें सुग बंस के स्थापना जो है ये पुसे मित्र सूंग के द्वरा किया गया था तो आप इसे भी याद रखेंगे नश्ट कुश्ण देखे कुश्ण 12 है निमलेखित में से किसने सरवाधिक सूध सोने के सिक्के जारी किये थे तो देखे आपको इंचारवां बतना किसने जो है ये सरवाधिक सूध सोने के सिक्के जारी किये थे तो देखे ये जारी किये थे कुसाड़ों ने ठीकक कुसाड़ों ने जारी किये थे तो इसका right answer है ऑपसन यह हो जाएगा नश्ट कुश्ण देखे question मर्टेरह है बीस्व इतिहास की जलक के रचईता कोन है तो देखे बिश्व इतिहास के जला की एक पुस्तक है और इसकी रचना जो है जोहरलाल नहरू के द्वारा किया गया था तो इसका राइट अंसर है अप्सन ही हो जाएगा हडप नीती के अंतरगत कौन से भारती राजजी को कबजा किया गया था तो देखे आपको इन चारवन बतना है कि हडप नीती के अंतरगत ये कौन से भारती राजजी को कबजा किया गया था तो देखे ये किया गया था जहांसी नागपूर वसतार ठीक जहांसी नागपूर वो सतार को कबजय किया गया था तो इसका राइटन चरें? अप्सन भी उचायेगा और यदी एक चाहएं पुछाएगा कि राज छेहरा पनिति किसके द्वारा लागू की गई थी? तो देखें, राज छेहरा पनिति जो हैं, ये लोड दलहोजी के द्वारा लागू की गई थ तो देखे सर्ट टामस मुन्रो जो है ये रायत बाड़ी बंदो बस से सम्बंदित है तो इसका राइट अंचर है अप्शन सियो चाहेगा नेश्ट कुश्चन देखे कुश्चन मरसी स्टीड है भारतिय पुनर जागराण अंदोलन के पिता कौन थे तो देखे भारतिय पुनर जागराण अंदोलन के पिता ये राजा राम मोहन रहे थे तो इसका राइट अंचर है अप्शन डियो चाहेगा नेश्ट कुश्चन देखे कुश्चन मरसी बेंटीन है है राइदराबाद में नेशनल पुलिस अकेडमी का नाम किसके नाम पर रखा गया है तो देखे है है राइदराबाद में नेशनल पुलिस अकेडमी का नाम जो है ये सरदार बला भाई पटेल के नाम पर रखा गया तो इसका राइट अंसर है, अप्शन ही हो चाहेगा, निश्ट कुश्चन देखे, कुश्चन मरे 18 है, जपान का मैंचेस्टर किसे कहा जाता है, तो देखे, जपान का मैंचेस्टर जो है, यह उसाका को कहा जाता है, तो इसका राइट अंसर है, अप्शन भी हो चाहेगा, और यह देख चाहा है पुछा जाए कि भारत का मैंचेस्टर किसे कहा जाता है तो देखे भारत का मैंचेस्टर जो है यह हमदाबाद को कहा जाता है तो आप इसे भे याद रखेंगे सब्सक्राइब कॉछिटर मर 12 है माओरी जन जाती का निवास अस्थान कहा पर पाया जाता है तो देखे आपको इत 4 हम बताना है जो माओरी जन जाती पाया जाती है तो यह कहां पर पाया जाती है तो देखे ये पाई जाती है न्यूजी लेंड में ठीक न्यूजी लेंड में पाई जाती है तो इसका राइट अंचर है अप्शन भी उचाएगा नेश्ट कुष्चन देखे कुष्चन मरे 21 है सरोदय के देश के नाम से किसे जाना जाता है तो देखे सरोदय के देश के नाम से जो है ये जपान को जाना जाता है तो इसका राइट अंचर है अप्सन भी उचाएगा नेश्ट कुष्चन देखे कुष्चन अरबाइस है भारत के लिए समुंद्री मार की खोज किसके द्वारा की गई थी तो देखे आपको इन चारों बताना है कि भारत के लिए ये समुंद्री मार की खोज जो है ये किसके द्वारा किया गया था तो देखे ये किया गया था पूर्थगालियों के द्वारा ठिक पूर्थगालियों के द्वारा किया गया था तो इसका राइट अंचर है अप्शन सी उचाएगा नाइश्ट कुष्चन देखे कुष्चन मरतेई से संभिधान के किस संसुधन के द्वारा मतदान की आयू 21 बर से घटा कर 18 बरस की गई है तो देखे ये किया गया है एक संथवा संभिधान संसुधन के द्वारा ठीक है, 60 बर सम्विधान संसुधन के द्वारा, मद्दाता कि आयू 21 बर से घटा कर, 18 बर स किया गया है, तो आप इसे में याद रखेंगे, नेश्ट कुश्चन देखे, कुश्चन में 24 है, नेमलेखित में से सूध जल क्या होता है, तो देखे, सूध जल जो है, ये उदासीन होता है, तो इसका राइट अंसर है, अप्सन सी हो जाएगा, नेश्ट कुश्चन देखे, कुश्चन में 25 है, नेमलेखित में से कौन पालक पालक में आयरन की मात्रा पाई जाती है और बाकी मखन दूधर मचली यानि इन तीनों में कार्बोहईडरेट पाई जाता है तो आप इसे भी याद रखेंगे नर्ष्ट कुशन देखे कुश्चन माँ 206 है परमाडू के नाभिक में क्या होते हैं तो देखें परमाडू के नाभिक में ये प्रोटान वन निउट्रान होते हैं तो इसका राई टंसर हैं अप्सन से होचाईगा next question देखिए question ma 27 है query किस की इक आई है तो δेखे query जो है ये radioactive धर्मिता की इक आई है तो इसका right answer है option CEO चाहेगा next question देखिए question ma 28 है state-oiscope का अविश्कार किस ने किया था तो देखिए आपको इन चारवम बताना है कि state-oiscope का अविश्कार जो है ये किस के द्वारा किया गया था तो देखिए ये किया गया था लाइनेक के द्वारा ठीक लाइनेक के द्वारा किया गया था तो इसका राइट अंचर है अप्सन भी हो जाएगा और यदि एक जाम पुछा जाए कि होमोपैथिक अविस्कार किस ने किया था तो देखे होमोपैथिक अविस्कार जो है ये हैनी मैन के द्वारा किया गया था तो आप इसे भी याद रखेंगे नेश्ट कुशन देखे कुशन मर उन्तीस है निमलेखित में से किस रंकत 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 से कौन सा रोग होता है तो देखिए यह होता है डाइबिटीज रोग होता है तो इसका राइट अंसर है और यह देख चाहिए पूछा जाए कि आईरन की कमी से कौन सा रोग होता है तो देखिए आईरन की कमी से यह नेमिया रोग होता है तो आप इसे भी याद रखेंगे तो तो दोस्तो यह थे जैनल स्टडीज के मोस्ट इंपोर्टन तीस कुश्चन है जो कि आपके सभी गोवर्मेंट एक चाम्स के लिए काफी मैत पूर्ण है तो दोस्तो आई होप कि यह वीडियो पसंद आयोगा पसंद आयतो वीडियो को लाइक कर दिया करें चैनल को सब्सक्रा सब्सक्राइब करें बेल आइकन देबाएं थैंक्स पर वाचिंग